वेल्कम एप्रिवन दोस्तों इस वीडियो हम क्लास 11 के चेप्टर 5 जो की कॉंप्लेक्स एन क्वाडर एक्वेशन है इसकी मिसलिए एक्सराइज में 3 एन 4 कुश्चन को सॉल्व करेंगे वीडियो बहुत ही बैठरीन होने वाली है तो प्लीज वीडियो को लाइक एन चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही हमारे टेलिगराप ग्रूप एस इंस्टिडियोशल ओफिस्यल को जरूर से जोइन कर लिजिए उस पर आपकी क्लास की नोटिफिक्स और पीडियोफ मिलने वाली है तो विदाउट टाइम देस्टिंग करते हैं क्लास को स्टार्ट तो सबसे पहले करेंगे हैं क्वेशन नम्म 3 को जो कि दिया है 1 अपॉन 1-4 आउटा-2 अपॉन 1 प्लस आउटा इंटू 3-4 आउटा अपॉन 5 प्लस आउटा को मानग रूप में परवर्टित कीजिए तो सबसे पहले जान लीजे मानग रूप यानि स्टेंडर्ड फर्व किया है तो इस्टेंडर्ड फर्म यह आपको भूला जाए क्रॉस मन्टिप्लाई से क्रॉस म्ल्टिप्लाई करते जब क्र достange क्रzech कर देदा गाद हो जाए कि अब इसको सब्सक्रान आप्षस क्राइफस्मोर इनंतो प्ल्स ऑट़ाम अर्ज help देखे चुंख multiply करके लिख दीजे तो 1 plus iota माइनस 2 मैंनस मैंनस क्या हो जाएगा plus 8 iota upon अब इसका multiply कर जिए तो सबसे पहले 1 का multiply करते हैं 1 plus iota में नहीं होगा 1 plus iota आप फिर करते हैं minus 4 iota का multiply तो क्या हो जाएगा minus 4 iota अब करेंगे कितना हो जाएगा जब याद से multiply होई करेंगे तो कितना होजाएगा मैनिस फूर आयोटा स्क्वायर यह उचाएगा इंटी माइनस फूर रडी अपाउन फाइब प्लस आयोटा है अब क्या कर दीजिए अप्ठाक्व कर लिजए प्लस का यह ऎएरह माइनस का बन मारत सू मैंस से बन जाएगा जो इंटू 3-4 आयोटा अपन 5 प्लस आयोटा अब क्या कर दीजिए अब देखें, solve कर लीजिए आयोटा, प्लस का यह हो जाएगा 8 माइनस का 1 माइनस 2 में से 1 जाएगा कितना बचेगा माइनस का 1 प्लस 9 आयोटा अपन कितना बचेगा देखें, यहाँ फ्लस का 1 और यह कितना हो जाएगा आयोटा की, पावर 4 आयोटा स्कार माइनस 1 तो इधर क्या हो जाएगा 4 आयोटा, प्लस, sorry प्लस 4, तो कितना बचेगा 5 और यह कितना बचा माइनस का 3 आयोटा इंटो 3 माइनस 4 आयोटा अपन 5 प्लस आयोटा अब इसकी आपस में मल्टिप्लाई कर लिजे इसकी आपस में मल्टिप्लाई कर लिजे क्या हो जाए तो आप simple form में कर लिजे देखिए हर कार में होगा आंस का अंस में होगा देखिए सबसे पहले इस bracket का multiply कर लेते हैं किस से multiply करेंगे minus 1 से फिर यहाँ जो SYN do plus 9 आयुनाuten से multiply करेंगे 3 minus 4 आयुना से इत अप ओन कितना हो जाएगा 5 माइनस 3 आयुटा के multiply करेंगे 5 से plus आयुता से multiply करेंगे 5 माइनस 3 आयुटा अब कर दीजो multiply इससे क्या होगा जल्दी हो जाएगा मैनस 3 प्लस 4 आयूटा प्लस का कितने होता है 27 27 iota –36 adsquare upon 25–15 adsquare प्लस 5 नीस मेंच माइनस 3 स्वेर when ईत्यर से मानजकन कर दीजें μας का 3 और ये इधर कितना होता है इनन एकवान प्लस का 36 प्लस तुकितना संतेज में अगर व踩 आगेए तो कितना होचैगा आप कहेंगे Dzh Charles स्वेर प्लस और यह प्लस का 3 हो जाएगा तो कितना हो जाएगा 28 इदर कितना बचेगा आप कहने सर इदर बचेगा मानिस का 10 आयोटा इतना बचेगा लेकिन हमें क्या करना है हमें यहां से आयोटा आठाना है तो आप क्या करना होगा आप इसका हमें करना होगा conjugate इसके नीचे वाले का conjugate करके multiply करना होगा हर और answer तो इसका conjugate क्या होगा है दिए इसका स्वयूगमी जो होता है अगर यहाँ पर plus है तो यहाँ minus हो जाएगा same number से साथ तो इधर 10 IOTA हो जाएगा अब क्या कर दीजें दोनों का conjugate से multiply कर दीजे 28 plus 10 IOTA upon 28 minus 10 IOTA ठीक है आप कर दीजे solve दीजे यहाँ से क्या हो जाएगा 28 का square upon हो जाएगा या नीचे इदर लिख लेते हैं 28 का square minus minus क्या हो जाएगा IOTA square plus यहाँ 10 का square upon जी upon वाला हो गया अब इदर 28 का multiply करेंगे 33 से plus 31 का IOTA का multiply करेंगे हम 28 से इदर IOTA लगा दिया plus 10 IOTA करेंगे तो कितना हो जाएगा 330 IOTA plus इदर कितना हो जाएगा 10 करेंगा तो minus 310 ठीक है आप कर दीजे इदर 28 का square कितना होगा तो 28 का square कितना होगा आप calculate कर जीए 28 इंटू 28 से दीए हमने 28 इंटू 28 calculate कर लिया जो की निकला हमा 784 आप cross करके cross check करके देख सकते हैं 10 का square 100 और 28 इंटू 33 हम होता है 924 और 31 इंटू 28 इस इकल टू है 900 स्वरी यह है 800 24 68 आउटा और इतना हो जाएगा इदर 33 330 आउटा minus 310 यह 310 है आप solve करके लिख दीज़े तो इदर कितना हो जाएगा 924 minus 310 करेंगे कितना हो जाएगा आप calculate कर जिए कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 614 प्लस 868 प्लस 330 कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 1299 इसको दो से डिवाइट करेंगे तो कितना हो जाएगा 5 दस जाएगा इदर कितना पचा 1 इदर भी कितना पचा यानि 18 तो 9 दिन पचा इंटो एड़ अपन कितना पचा आपको जो दो से काटेंगे जो 4 4, 2 और यह ही है इस question का answer चलिए करते हैं next question को next question है question number 4 यदि x प्लस iota y is equal to दिया है under root a minus iota b upon c minus iota d तो सिद्ध कीजिए कि x square plus y square का whole square is equal to a square plus b square upon c square plus d square दिके इसको बहुत ही simple question है इसको किसी तरीकिस करना है अभी आप क्या पढ़ चेके हैं यदि z equal दिया हो x plus iota y तो z bar यानि इसका conjugate क्या होगा x minus iota y इसकी कुछ इसकी कुछ property जो है बहुत समझे लीजिए देखे जब भी z bar और इसका अगर फिर से z bar का फिर से बार कर देंगे यानि फिर से conjugate कर देंगे तो कितना आजाएगा z कैसे आजाएगा देखे इसका फिर से conjugate करेंगे कितना हो जग है एस प्लस iota y जो कि कितना दिया है z यानि और conjugate निकालते कैसे है iota यानि जो भी आपकी imaginary part दिया है imaginary number दिया उसका sign change करके conjugate आजाता है simple है कर दीजे तो क्या करते हैं ये z is equal दिया है x minus iota y ठीक है तो इसके z इन्टू जड़ वार यानि इसका conjugate से multiply कर दीजिए कितना आ जाएगा सबसे पहले conjugate से multiply कर दीजिए कितना आ जाएगा x-iota y into x plus iota y कितना आ जाएगा आप कहेंगे x square plus y square किस तरीके सा जाएगे देख लीजिए इसका जिदे कि x square minus iota y का whole square बन गया है a plus b वाले format से a square minus b square वाले format से तो इदर क्या बचेगा x square minus iota square into y square iota square कितना होता है आपका जोगा सर माइनस बन तो इदर कितना हो जाएगा x square plus y square जो कि क्या दिया है जो कि दिया है और इसका x square plus y square अब ठीक ही प्रकार से हमें A-C, A-B का इसका कर लेजिए conjugate से multiply के तो कितना हो जाएगा A plus Iota B तो इसी तरीके से इसका भी answer हो जाएगा A square plus B square अब C minus Iota D इसका में multiply इसके conjugate से साथ कर लेजिए C plus Iota D तो इसका answer कितना हो जाएगा A square, sorry, C square plus D square अब सारी values को जो है इस वाले में रख दीजिए देखिए जबकि X minus X Iota Y इसका multiply इसके conjugate के साथ करते है कितना हो जाएगा X plus Iota Y same process right hand side में करनी है तो इधर भी हो जाएगा under root के साथ A minus Iota B इसके conjugate के multiply A plus Iota B upon C minus Iota D इधर कितना हो जाएगा C plus Iota D इसके conjugate से multiply कर दी है इधर कितना हो जाएगा आपका जबका पहली value निकाल चुके X square plus Y square और इधर कितना होगा root में A square plus B square upon C square plus D square दोनों तरफ square कर देएगे तो कितना हो जाएगा X square plus Y square का whole square इधर root हट जाएगा तो कितना होचे का A square plus B square upon C square plus D square और यही इस question का answer वीडियो कैसी लगी हमें comment करके जरूर बताईए और चैनल को subscribe नहीं किया तो please चैनल को subscribe करके bell icon on कर लिजे मिलते हैं नेक्स solution वीडियो में कितना होचे जाएगा